भिंजले के ओद्योगिक शेतर मालनपूर इस्तेत सुप्रिम फैक्टरी में कारत 32 वर्ष रिवकी मशीन में दुरगटना होने से मौत हो गई हाथ से के बाद परिजनों ने थाने का गहराव किया गौल्य निवासी महाविर से मलानपूर में संचाले ते मिकसर मशीन का संचालन कर जा था तब ही उसका हाथ मिकसर मशीन के अंदर चला गया और जटके से उसका सिर मशीन से टकरा गया आनन्फानन में गोहत हॉस्पिटल भीजा जहां डॉक्टर ने रित्त घोशित किया परिजनों के द्वारा थाने का घेराव किया गया जैसे इसकी सूचना की कैबिनेट मंत्री प्रद्युमंद सिंग तो मर को लगी तो वो भीज़ के गोहत चरहा थाना पहचे जहां पेड़ित परिवार को समझा कर शांत कराया हर संभब मदद का भरोसा देतेवे पाचला की आर्थिक साहता और इसकी फैक्टरी में परिवार की सदस्य को नौकरी मुया कराने का आश्वासन दिया इस अफसर पर इस पर भिंद कलेक्टर एसपी भी मौजूद रहे फिलाल पुलिस ने सी आर्पी सी की धारा एकसुचोहत्तर के तहत मार्ग दर्ज कर विवेचना शुरू कर दी है महवी विंदार नगर में रहता था जिनके माबाप और लड़का वसांत हुआ है महवी है वह व्यक्त का दियत मेरे पारवारे संबन्दी थे उस सेक्ट के नहींवाली लोग है गरी परिवार है अनुसुची जादवरक से वह वच्चा कल किसी तरीके से फैक्टरी में सांत हुआ मेरे को मालूम पड़ा प्रसाशन जो ग्यात हुआ है तो उस परिवार को साड़े तीन लाख रुपए फैक्टरी की तरफ से दिये जाएंगे और एक लाख रुपए एक से गेल लाख रुपए सी एम फंड से दिया जाएगा से चंदान से तो पांच लाख रुपए उस परिवार को दिये जाएंगे प्याइफ प्याइफ फंड से जो पैसा आएगा वो अत्रिक्त मिलेगा उस परिवार को एक परिवार को उसकी भाई को नोक्री मिलेगी पर्मानेंट और इनको जो है जो पैंसन है इन मावाव को पर्मानेंट पैंसन प्याइफ से मिलती है वो मिलेगी ये इस परिवार को प झाल कर दो